नमस्कार, कुईक इंडिया चैनल में आपका स्वागत है आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि सेर्चाट अप पे अपना मॉबाइल निमर कैसे चेंज करते हैं तो इस वीडियो को देखते रहे हैं तो चलिए शुरू करते हैं तो सेर्चाट अप पे अपना मॉबाइल निमर चेंज करने के लिए आनि की बदलने के लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको अपने फोन में सेर्चाट अप को ओपेन करना है तो चलिए सेर्चाट अप करते हैं open करने के बाद आपको ऊपर में करनर में यहाँ आपको एक profile icon का option मिलेगा ता आपको यहाँ पे click करना है click करने के बाद आपको नीचे में एक edit profile का option मिलेगा ता आपको यहाँ पे जाना है जाने के बाद आपको ऊपर की और scroll करने लेना है scroll करने के बाद आपको नीचे में mobile number दिख जागा तो आपको mobile number पर click करना है click करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कहा जा रहा है verify your current phone number यहाँ पर जो भी आपका अभी phone number इसमें डाले हुए है उसको verify करना है तो इसके लिए आपको क्या करना है कि नीचे में get OTP का option दिख रहा है तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है तो यहाँ पर आपके phone number पर एक OTP आएगा, एक code आएगा अगर यह SIM इसी phone में लगा होगा तो यहाँ से automatic verify हो जाएगा नहीं तो अगर इस SIM को आपके इसी दूसरे phone में लगाए होंगे तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि उस OTP को डालना होगा तो चलिए आपर हम OTP को डाल लेते हैं code डालने के बाद आपको क्या करना है कि confirm पर click कर देना है क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो आपका phone number है वह verify हो जाएगा अब इसमें आप जो भी नया mobile number add करना चाहते हैं डालना चाहते हैं वह mobile number आपको इसमें लिख लेना है तो चलिए आपर हम अपना phone number लिख लेते हैं phone number लिखने के बाद डालने के बाद आपको क्या करना है कि gate to dp का option दिखेगा तो आपको यहाँ पर click करना है click करने के बाद अगर यह mobile number इस phone में लगा होगा तो यहाँ सो code automatic verify हो जागा तो यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ जो मेरा code है automatic verify हो गया है अगर इस number को आप किसी दूसरे phone में लगाए होंगे तो यहाँ पर आपको code जागा तो उस code को डालना परता तो यहाँ पर verify होने के बाद उपर में आपको एक save changes का option दिखेगा तो आपको यहाँ पर click करना है click करने के बाद यहाँ पर जो आपका phone number है वो change हो जागा तो इस तरह से आप share chat app में अपना mobile number को change कर सकते हैं अगर आपको यह video पसंद आया तो इस video को like करें और इस channel को जरू subscribe करें धन्यवाद